Hello everyone and once again welcome to W S Cube Tech. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट audience retenshion. लास्ट के वीडियो में हम लोगों ने बात करा था वॉच टाइम के बारे में। एक्चुअली बहुत इंपॉर्टेंट मैट्रिक है, उसको हम लोग समझा था किस तरीके से वो काम करती है और क्यों हमें उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। और अगर हमारा वॉच टाइम अच्छा नहीं है, इंप्रूव नहीं हो रहा है, वो पॉजिटिव नहीं दिख रहा है, तो ऐसे कौन-कौन से स्टेप्स हैं जिनको हमें लेने चाहिए जिससे हम अपने वॉच टाइम को और अच्छा इंप्रूव कर सकते हैं गूगल की गाइडलाइंस या YouTube की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग, राइट। तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं audience retenshion के बारे में। अब again this audience retention is again a very important ranking factor, यानी कि गूगल के गूगल YouTube के एज अ सर्च इंजन में अगर आप अपने वीडियोस को रैंक करना चाहते हैं, किसी कीवर्ड्स के ऊपर या सजेशन में लाना चाहते हैं, then in that case आपको audience retenshion के ऊपर भी थोड़ा बहुत काम करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा कि आखिर होता क्या और किस तरीके से आप इसको और अच्छी तरीके से इंप्रूव कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं जैसे कि ये audience retenshion, ये वीडियो लगभग साढ़े सात मिनट का है, आ, सात मिनट पचास सेकंड का है, और इसका जो audience retenshion है, एवरेज audience retenshion, वो लगभग इकतीस परसेंट है, थोड़ा सा ऊपर है इकतीस परसेंट के, two point two seven minutes है, दो मिनट सत्ताईस सेकंड। अब देखो होता क्या है, जैसे फॉर एग्जांपल कोई वीडियो जो है वो दस मिनट का है और एक यूज़र आता है और एक यूज़र आने के बाद उस वीडियो को पाँच मिनट तक देखता है, उस वीडियो को पाँच मिनट तक देखता है, तो उसने उस वीडियो को कितनी देर तक देखा, आधा, जो उस वीडियो की पूरी लेंथ थी उसको उसने आधी उस वीडियो की पूरी लेंथ को देखा और उसके बाद वो वहां से एग्जिट कर जाता है, उस वीडियो को और ज़्यादा कंटिन्यू नहीं करता है। तो इन that case जो audience retenshion होगा कितना होगा, फिफ्टी परसेंट। टाइम के रिस्पेक्ट में अगर बात करें तो पाँच मिनट, दस मिनट का वीडियो था, पाँच मिनट तक उसने देखा, उसके बाद वो निकल गया, तो audience retenshion हुआ फिफ्टी परसेंट। अब ऐसे ही बहुत सारे लोग हैं, अगर दस लोगों ने पाँच मिनट तक देखा तो ऑन एन एवरेज जो बनेगा वो भी जो है फिफ्टी परसेंट का बन जाएगा। कोई अगर कम देख रहा है, कोई ज़्यादा देख रहा है, तो उसका एक एवरेज बन जाएगा। जैसे किसी ने अगर, जैसे दो लोग हैं, किसी ने वीडियो देखा तीन मिनट तक, किसी ने वीडियो देखा छः मिनट तक, ठीक है, एक ने वीडियो देखा तीन मिनट तक और एक ने वीडियो देखा छः मिनट का तक, तो इसका एवरेज कितना हो जाएगा, दोनों को जोड़ के टू से डिवाइड कर दोगे, बेसिक है, ठीक है, नाइन डिवाइडेड बाई टू यानी कि फोर पॉइंट फाइव इसका एवरेज हो जाएगा। तो ये एवरेज audience retenshion का टाइम हो जाएगा। इसी को हम परसेंटेज में कवर कर लेंगे, ओवरऑल कितना है वो वीडियो। फॉर एग्जाम्पल अगर वो वीडियो जो है वो एक एग्जाम्पल मैं बताता हूँ आपको, तभी आपको थोड़ी सी और क्लियरिटी होगी। पहले तो कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, फिर देखते हैं कि इस ग्राफ वगैरह का क्या मतलब है। तो अगर कोई वीडियो जो है उसकी लेंथ है नाइन मिनट्स, नाइन मिनट्स और फर्स्ट कोई व्यूअर आता है उसको देखता है तीन मिनट तक, और जो सेकंड व्यूअर आता है वो भी वो देखता है इसको सिक्स मिनट्स तक, ठीक है। टोटल है नाइन मिनट्स का वीडियो, एक यूज़र जो है वो तीन आ, तीन मिनट तक देखता है, दूसरा जो यूज़र या व्यूअर है वो छः मिनट तक देखता है। तो अगर ओवरऑल देखा जाए तो ये लगभग तैंतीस परसेंट बनाएगा यहाँ से, ठीक है। यहाँ पर तैंतीस परसेंट का audience retenshion है अप्रॉक्सीमेटली, फाइन, ये तैंतीस मिनट तैंतीस परसेंट का audience retenshion है। और यहाँ पर भी अगर आप देखो तो ये थोड़ा सा ज़्यादा है, ये सिक्सटी सिक्स के आसपास पहुंच जाएगा, लगभग सिक्सटी सिक्स परसेंट के आसपास का ये audience retenshion है। लेकिन अगर हम इसका एवरेज देखें तो थ्री प्लस सिक्स।
which is equal to nine, right. और दो लोग आए हैं तो इसको टू से डिवाइड कर दोगे तो यहाँ पर ये four point five four point five minutes का audience retenshion है। और अगर हम इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करें तो टोटल लेंथ नौ मिनट थी और 4.5 मिनट तक देखा गया ऑन एन एवरेज, ठीक है, दो लोगों ने देखा ना तो ऑन एन एवरेज देखा गया, तो यहाँ पर 50 परसेंट का भाई audience retenshion है। तो अब हमें क्या करना है, इस audience retenshion को इंक्रीज करना है। अब audience retenshion इंक्रीज कैसे होगा? audience retenshion इस बात से इंक्रीज होगा कि आपके वीडियो में कंटेंट किस तरीके से। अब देखो इस ग्राफ पे आते हैं, ये ग्राफ अगर आपको इस तरीके से डाउनवर्ड्स दिख रहा है, ऐसे नीचे जाते हुए, तो आपको क्या लग रहा है कि भाई जो भी यूजर्स हैं वो शुरुआत में आए और उसके बाद audience retenshion जो है धीरे धीरे डिक्रीज होता गया, धीरे धीरे लोग हमारे वीडियोस से डिटैच होते गए, वीडियोस से अलग होते गए, ठीक है, वीडियोस को देखना बंद करते गए। और इसमें कई बार आपको ऐसे दिखेगा कि बड़ी स्पाइक्स टाइप की दिखेंगी, जैसे नीचे यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये जैसे डाउनवर्ड स्लोप है ना, तो ये और इस टाइप से नीचे की तरफ दिखाई देगा ऐसे, ठीक है। अब नीचे का मतलब ये है कि वहां पर यूजर जो है वो एग्जिट कर रहा है। बहुत ज्यादा यूजर अगर कहीं पर एग्जिट करेगा तो वो डाउनवर्ड स्लोप हो जाएगी या बिल्कुल ऐसे डाउनवर्ड स्लोप हो जाएगी। अगर कहीं आपको इस टाइप से डाउनवर्ड्स और फिर अपवर्ड्स दिख रही, इसका मतलब क्या हुआ कि वहां पर जो है यूजर ने स्किप करा। फॉर एग्जाम्पल अगर बहुत ज़्यादा यूजर्स यहाँ से स्किप करते हैं, 1.25 टाइम दिख रहा है, यहाँ से बहुत ज़्यादा अगर यूजर स्किप करते हैं तो यहाँ पर एकदम से डाउनवर्ड्स आ जाएगा और स्किप करके वो यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर फिर से अपवर्ड्स आ जाएगा, audience retenshion यहाँ से फिर से स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो ये जो ग्राफ है आपको इसमें इस तरीके की चीज़ें दिखाई देंगी। अगर कहीं पे शेयरिंग वगैरह बहुत ज़्यादा होती है तो वहाँ पर थोड़ा सा आपको आ, जो ये आप देख रहे हो, ये जो कर्व्स हैं, ये जो ग्राफ है, ये थोड़ा सा ऊपर की तरफ आपको दिखाई देगा जहाँ पर शेयरिंग बहुत ज़्यादा हो रही होती है। तो अगर आपका वीडियो शेयर हो रहा है तो वो दिखाई देगा। अब एक और इंपॉर्टेंट बात कि हम किस तरीके से इसकी एनालिसिस करें या क्या स्टेप्स हमें लेने चाहिए। तो सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आपको लग रहा है कि शुरुआत में पाँच दस सेकेंड में, पंद्रह सेकेंड में अगर आप देख रहे हो कि बहुत तेज़ी से ग्राफ नीचे आ रहा है, इसका मतलब शुरुआत में ही कहीं ना कहीं गड़बड़ी है, या तो वीडियो से जो हुक एलिमेंट होता है वो मिसिंग है, या वीडियो में एनर्जी नहीं है, या यूज़र को वीडियो पसंद नहीं आया तो वो वहीं से गायब हो गया, टाइटल और टाइटल जो है आपका या थंबनेल के ऊपर जो कंटेंट है वो आपके वीडियो के कंटेंट से मेल नहीं खा रहा है, मैच नहीं हो रहा है, तो वहाँ से गायब हो गया। तो ऐसे बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। उसके बाद अगर आपको लगता है कि यहाँ पर आपने देखा, जैसे फॉर एग्जांपल ये चार मिनट के आसपास आप देखते हो कि यहाँ तक तो यूज़र ऐसे पैरेलल लाइन टाइप की बन रही है, इस एक्स एक्सिस के नीचे वाली, इसके आसपास पैरेलल लाइन बन रही है, बट यहाँ पर एकदम से डाउनफॉल दिख रहा है नीचे की तरफ। इन that case आपको उस पॉइंट पे अपने वीडियो की एनालिसिस करनी कि ऐसा क्या हुआ कि वहां से यूजर जो है वो गायब हो गया, वहां से फिर उसके आगे यूजर नहीं देख रहा है, ठीक है। क्या ऐसा मैंने बोला वीडियो में, या क्या कुछ मिसिंग था, या वहां से टॉपिक चेंज हुआ। जैसे कई बार ऐसा होता है कि एक वीडियो में आप दो तीन टॉपिक्स कवर करते हो, लोगों ने एक टॉपिक देखा, दो टॉपिक देखा, तीसरा टॉपिक नहीं देखा, तो वहां पर ऐसा क्या था, क्या मिसिंग था जिसको आप आने वाले वीडियोस में और ज़्यादा इम्प्रूव कर सकते हैं ताकि आपका जो audience retenshion है वो धीरे धीरे बढ़ता जाए। तो ये audience retenshion जो है इस पर्टिकुलर वीडियो का है और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट मैट्रिक है।
YouTube के एल्गोरिदम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट, इस पर आपको फोकस करना है ताकि जैसे मैंने आपको बताया कि जो YouTube की सर्च है, ठीक है, जो YouTube की सर्च है उसमें भी आपका वीडियो परफॉर्म करे और साथ ही साथ जो सजेस्टेड वगैरह में वीडियो आते हैं उसमें भी आपका वीडियो परफॉर्म करे। तो that's it for this particular video. See you in the next video. Till then, good bye.